नमस्कार, मैं हूं लवली और आप देख रहे हैं AjayaBharat. और जैसा कि आपको पता है कि केंद्रीय मंत्री GirirajSingh ने NitishKumar, मुख्यमंत्री NitishKumar पर तंज कसा था इफ्तार पार्टी को लेकर, और उसी पर NitishKumar ने भी अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं और उन्होंने भी इशारों ही इशारों में तंज कसा है। क्या है पूरा मामला, क्या कहा है उन्होंने, आइए जानते हैं। मुख्यमंत्री NitishKumar ने केंद्र की NarendraModi सरकार में मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के फायर ब्रांड नेता GirirajSingh पर इशारों में ही तंज कसा। नाम लिए बिना ही उन्होंने अधार्मिक बताया और कहा कि कुछ लोगों को मीडिया में बने रहने के लिए कुछ भी बोलने की आदत होती है, इसीलिए वो इस पर अपनी प्रतिक्रिया नहीं देंगे। उधर गिरिराज के विवादित बयान पर BJP अध्यक्ष अमित शाह नाराज बताए जा रहे हैं। उप मुख्यमंत्री और BJP नेता सुशील मोदी भी बैकफुट पर दिखे। RJD सुप्रीमो और मुख्यमंत्री NitishKumar और हम सुप्रीमो JitanRammanjhi लगातार दो दिन से एक दूसरे की इफ्तार पार्टी में गए। इसके बाद बिहार की सियासत में कयासों का सिलसिला चल पड़ा। इस पर GirirajSingh ने ट्विटर पर NitishKumar पर तंज कसा। गिरिराज ने ट्वीट किया कि कितनी खूबसूरत तस्वीर होती जब इतनी ही चाहत से नवरात्रि पे फलहार का आयोजन करते और सुंदर सुंदर फोटो आते। अपने कर्म धर्म पे हम पिछड़ क्यों जाते हैं और दिखावा में आगे रहते हैं। ट्विटर के साथ उन्होंने Ramvilaspashwan और JitanRammanjhi की इफ्तार पार्टी की तस्वीरें पोस्ट की, जिनमें NitishKumar नजर आ रहे हैं। इस पोस्ट के बाद BJP सुप्रीमो अमित शाह ने भी गिरिराज को ऐसे विवादित बयानों से बचने की नसीहत दी। अब GirirajSingh के बयान पर NitishKumar ने क्या कहा है, आइए वो भी जानते हैं। गिरिराज के बयान पर जेडीयू ने कड़ी प्रतिक्रिया दी, लेकिन मुख्यमंत्री NitishKumar मौन रहे। अब उन्होंने बगैर नाम लिए गिरिराज पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि एक दूसरे के धर्म के प्रति इज्जत का भाव रखना चाहिए, किसी भी धर्म का अपमान नहीं करना चाहिए, जो जिस धर्म का पालन करता है। NitishKumar ने ये भी कहा कि एक धर्म के बारे में ही सोचते रहें, वो धार्मिक नहीं बल्कि अधार्मिक होते हैं। NitishKumar ने आगे कहा कि वो सबको जानते हैं, कुछ लोगों की आदत है मीडिया में जगह बनाए रखने की, वो ऐसी बातें नहीं करें तो मीडिया में कैसे आएंगे। वो ऐसी बातें कहते हैं ताकि मीडिया में जगह मिले, इसीलिए उनकी बातों पर प्रतिक्रिया देना उचित नहीं। आगे NitishKumar ने कहा कि वो 2006 से गांधी मैदान में Eid के नमाज में आते रहे हैं, सभी धर्मों को एक समान मानते हैं। उन्होंने बिहार में सुखाड़ की आशंका को देखते हुए लोग दुआ मांगे कि सुखाड़ ना पड़े, अगर सुखाड़ पड़ती है तो सब एक साथ मिलकर मुकाबला करेंगे। उन्होंने लोगों को Eid की मुबारकबाद दी। GirirajSingh के बयान पर बैक फुट पर दिखे सुशील मोदी।
उन्होंने क्या कहा, आइए जानते हैं। दरअसल इसके पहले मंगलवार को उप मुख्यमंत्री और BJP नेता सुशील मोदी गिरिराज के सवाल पर बचने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि GirirajSingh ने क्या ट्वीट किया है, लेकिन मुझे गर्व है कि मैं हिंदू हूं और मैं अपने घर में इफ्तार भी करता हूं, होली भी मनाता हूं और फलहार भी करता हूं। साथ ही मुख्यमंत्री NitishKumar के घर इफ्तार भी होती है और छठ का खरना का प्रसाद भी बनता है। जो लोग तंज कस रहे हैं वो तो होली मिलन भी नहीं करते।
GirirajSingh के इस बयान पर जेडीयू ने दी कड़ी प्रतिक्रियाएं, अमित शाह ने दिया नसीहत। क्या है मामला, आइए जानते हैं।
गिरिराज के बयान पर जेडीयू ने कड़ी प्रतिक्रिया दी। जेडीयू के प्रधान महासचिव केसी त्यागी ने GirirajSingh को जवाब देते हुए कहा कि उन्हें फोटो भेज रहे हैं जिसमें प्रधानमंत्री NarendraModi अबू धाबी में सबसे बड़ी मस्जिद में हैं। वहां के शेख जाहिद और इमाम के साथ घूमते और बात करते दिख रहे हैं। पीएम मोदी ने सबका विश्वास जीतने का संकल्प लिया है। अबू धाबी की यह तस्वीर उसका प्रतीक है।
अब NitishKumar के बयान पर आपका क्या कहना है, ये आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए देखते रहें सिर्फ और सिर्फ AjayaBharat.